उसके बाद है रिएक्शन विथ non-metals, अधातुओं के साथ अभिक्रिया। देखते हैं अधातुओं के साथ अभिक्रिया किस तरह से पूछा जाता है। फास्फोरस के साथ एग्जाम में पूछा जा चुका है, कार्बन के भी साथ पूछा जा चुका है, सल्फर के साथ भी पूछा जा चुका है और आयोडीन के साथ भी एग्जाम में पूछा जा चुका है यह चारों क्वेश्चन। तो इसको ध्यान में रखोगे कि जब आयोडीन को 10 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो बनाता है 2 मोल ऑफ आयोडिक एसिड, इसको बोलते हैं iodic acid, plus 4 mole of water plus 10 mole of nitrogen dioxide. अब इसमें ना डाइल्यूट है ना कंसंट्रेटेड, सिर्फ हम लोग नाइट्रिक एसिड का प्रयोग किए हुए हैं कि जब आयोडीन को 10 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो बनाता है 2 mole of iodic acid plus 4 mole of water plus 10 mole of nitrogen dioxide. उसी तरह से जब फास्फोरस को, जो कि टेट्राएटॉमिक यानी 4 फास्फोरस एक साथ मौजूद रहते हैं, जब फास्फोरस को मिलाते हैं 20 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड के साथ तो यह बनाता है 4 mole of phosphoric acid plus 20 mole of nitrogen dioxide plus 4 mole of water का निर्माण करता है। उसी तरह से जब कार्बन को मिलाया जाता है 4 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड के साथ तो बनाता है carbon dioxide plus 2 mole of water plus 4 mole of nitrogen dioxide. उसी तरह से सल्फर जो कि ऑक्टा एटॉमिक है, ऑक्टा यानी 8 एटम सल्फर का साथ में मौजूद रहते हैं, तो जब एसिड को यानी सल्फर को मिक्स किया जाता है 48 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड को के साथ तो बनाता है 8 mole of sulphuric acid plus 48 mole of nitrogen dioxide plus 16 mole of water. पहले ही बता चुके हैं, यह जो कोफिशिएंट आ रहा है 48 या तो 4 या 20, यह जो है इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए दिया गया है, ताकि अगर काउंट करोगे यहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या 48 है तो इधर भी हाइड्रोजन की संख्या 48 आना चाहिए। एल एच एस और आर एच एस दोनों में बराबर होना चाहिए एटम्स का संख्या। जैसे हाइड्रोजन 16 हो गया और यहाँ पर कितना हो गया 32, और 16 और 32 कितना होता है 48, नाइट्रोजन 48 है, यहाँ पर भी नाइट्रोजन 48 है। तो इसी तरह से सभी एटम्स का संख्या एल एच एस और आर एच एस में बराबर करने के लिए, इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए किसी खास कोफिशिएंट से दोनों तरफ इंटू किया जाता है। अगला केमिकल प्रॉपर्टी है reaction with noble metals. Noble metals किसे कहते हैं? तो गोल्ड और प्लेटिनम को नोबल मेटल कहा जाता है। कि the mixture of concentrated nitric acid and concentrated hydrochloric acid in one is to three ratio constitutes aqua regia. Aqua regia का आप लोग नाम सुने होंगे कि चांदी और सोना को साफ करने के लिए प्रयोग किया जाता है, उसी को एक्वारेजिया कहते हैं। कैसे बनाते हैं? तो जब 1 मोल ऑफ नाइट्रिक एसिड और 3 मोल ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड को आपस में मिक्स करते हैं तो जो सॉल्यूशन प्राप्त होता है उसी को हम लोग कहते हैं एक्वारेजिया, और इसी को प्रयोग करता है सोना और चांदी को साफ करने के लिए।
लेकिन जब सोना और चांदी को साफ किया जाता है तो उसमें से कुछ मात्रा जो कि है इसमें घुल जाता है क्योंकि अभिक्रिया होता है, लेकिन हम लोग को पता नहीं चलता है। लेकिन अगर उसको चार पाँच बार धुलाया जाए एक्वारेजिया से तो पता चलेगा कि सोना और चांदी का वजन जो है सो हल्का हो जाता है। हल्का होने के पीछे रीज़न है कि जब उसको साफ किया जाता है तो कुछ अमाउंट जो है एक्वारेजिया में खुला हुआ ही रह जाता है और इसके कारण से सोनार लोग को फायदा हो जाता है, है और हम लोग को पता भी नहीं चलता है। तो देखते हैं किस तरह से अभिक्रिया करता है। तो जब क्या बोले तो एक्वारेजिया कैसे बनता है, तो जब one mole of nitric acid और three mole of hydrochloric acid concentrated form में लेते हैं तो दोनों आपस में मिल के एक्वारेजिया बनाता है और रिएक्शन में कुछ इस तरह से कंपाउंड का निर्माण करता है। Nitrogen oxychloride plus two mole of water plus two mole of nascent chlorine atom, nascent यानी कि सिंगल क्लोरीन एटम। यही क्लोरीन एटम जो है सो सोना, चांदी या तो प्लेटिनम के साथ अभिक्रिया करता है और कुछ अमाउंट ऑफ पानी में घुला हुआ रह जाता है और आसानी से साफ हो जाता है। पहला है विथ गोल्ड, गोल्ड के साथ अभिक्रिया, कि यही नेसेंट क्लोरीन एटम जो दोनों का अभिक्रिया करने से बना है, गोल्ड के साथ अभिक्रिया करके बनाता है आपका गोल्ड का क्लोराइड, और यही गोल्ड का क्लोराइड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ पुनः अभिक्रिया करके बना लेता है हाइड्रोजन गोल्ड का क्लोराइड। यह एक कंपाउंड है जिसको बोलते हैं auric chloride, hydrogen auric chloride. उसी तरह से है प्लेटिनम के साथ अभिक्रिया, कि जब प्लेटिनम को इसी नेसेंट क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करवाया जाता है तो यह बनाता है प्लेटिनम टेट्राक्लोराइड यानी चार क्लोरीन, और यही प्लेटिनम टेट्राक्लोराइड पुनः सॉल्यूशन में मौजूद हाइड्रोक्लोरिक का दो मोल के साथ अभिक्रिया करके बना लेता है हाइड्रोजन प्लेटेनिक एसिड या तो सिंपली प्लेटेनिक एसिड बोलते हैं इसको। और इसी कंपाउंड के बनने से जो है सो कुछ मात्रा गोल्ड रहे चाहे चांदी रहे चाहे प्लेटिनम रहे सॉल्यूशन में घुला रह जाता है और आसानी से साफ हो जाता है। यह था आपका एक्वारेजिया का प्रिपरेशन और उसका अभिक्रिया। अगला केमिकल प्रॉपर्टी है जिसका नाम है नाइट्रेशन। नाइट्रेशन में क्या करते हैं तो नाइट्रेशन में नाइट्रिक एसिड और कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड को एक के दोनों का मिक्सचर लेते हैं नाइट्रोसन नाइट्रेशन अभिक्रिया में, और दोनों के मिक्सचर को बोलते हैं नाइट्रेटिंग मिक्सचर। इसको याद रखोगे कि नाइट्रेटिंग मिक्सचर किसे कहते हैं, तो the mixture of concentrated nitric acid and concentrated sulphuric acid is called nitrating mixture. और नाइट्रेटिंग मिक्सचर का हमेशा किस अभिक्रिया में प्रयोग करते हैं तो नाइट्रेशन अभिक्रिया में, जिसमें नाइट्रिक एसिड अभिक्रिया करता है और जबकि कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड एक उत्प्रेरक यानी कैटलिस्ट की तरह प्रयोग करता है। यह रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता है, सिर्फ रिएक्शन के दर को, रेट को इंक्रीज करता है। देखते हैं अभिक्रिया कि जब बेंजीन को अभिक्रिया करवाया जाता है कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ, कैटलिस्ट है कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, हम लोग जानते हैं बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स, इसी को इस रूप में लिखा गया जिसको बॉन्ड लाइन फॉर्मूला कहते हैं, बॉन्ड के द्वारा रिप्रेजेंट करने का तरीका। और जहाँ जहाँ पर बेंट है, जहाँ जहाँ मुड़ा है बेंजीन में, उसको कार्बन बोलते हैं, सी सिक्स एच सिक्स। और इस तरह का स्ट्रक्चर में प्रत्येक बेंट में एक हाइड्रोजन छुपा हुआ रहता है। तो जब नाइट्रिक एसिड को मिक्स करते हैं तो क्या होता है कि नाइट्रिक एसिड जो है सो इस बेंजीन के साथ अभिक्रिया करके बनाता है नाइट्रोजन, नाइट्रोबेंजीन, NO2 को नाइट्रो और इसको बोलते हैं बेंजीन, नाइट्रोबेंजीन प्लस एक मोल ऑफ वाटर का निर्माण करता है। उसी तरह से जब इसको बोलते हैं मिथाइल बेंजीन या तो इसी को बोलते हैं टोलिन, मिथाइल बेंजीन या तो टोलिन। जब टोलिन को अभिक्रिया करवाया जाता है three mole of concentrated nitric acid, nitric acid का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। तो जब three mole of nitric acid को टोलिन के साथ अभिक्रिया करवाया जाता है और इसमें जो है उत्प्रेरक या कैटलिस्ट कौन है, तो हमेशा रहेगा कौन, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड। तो क्या होता है कि इसका यहाँ से हाइड्रोजन, यहाँ से हाइड्रोजन और यहाँ से हाइड्रोजन और कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का तीन ठो OH बना लेता है थ्री मोल ऑफ वाटर। और जहाँ जहाँ से हाइड्रोजन निकला वहाँ वहाँ पर जाकर जो है NO2 का ग्रुप जुड़ जाता है, जो कि नाइट्रो ग्रुप है। तीन NO2 जुड़ गया और टोलिन तो पहले से था, इसको बोलते हैं ट्राई नाइट्रोटोलिन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में TNT बोलते हैं। याद रखोगे फुल फॉर्म, ट्राई नाइट्रोटोलिन बोलते हैं इसको। उसी तरह से है कि जब फेनॉल को मिक्स किया जाता है, जिसको फेनॉल बोलते हैं या तो हाइड्रोक्सी बेंजीन कहते हैं, फेनॉल या तो हाइड्रोक्सी बेंजीन को जब अभिक्रिया करवाया जाता है three mole of concentrated nitric acid के साथ, तो टोलिन के जैसा ही अभिक्रिया करता है। किसके प्रेजेंस में, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में। तो क्या होता है कि यहाँ से एक हाइड्रोजन, यहाँ से एक हाइड्रोजन और यहाँ से एक हाइड्रोजन बेंजीन का, और नाइट्रिक एसिड का OH जो कि यहाँ, यहाँ पर दिखाया गया था, तीन OH और यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से तीन हाइड्रोजन, क्या बना लेता था, तीन मोल ऑफ वाटर, क्योंकि यहाँ पर भी बनाएगा। और जहाँ से हाइड्रोजन निकलता है वहीं पर जाके तीनों NO2 जाके जुड़ जाता है, और इसको हम लोग बोलते हैं ट्राई नाइट्रोफेनॉल, शॉर्ट में बोलते हैं TNP, full form हो जाएगा ट्राई नाइट्रोफेनॉल। उसी तरह से है यह जो फॉर्मूला दिख रहा है इसको बोलते हैं ग्लिसरॉल, तीन OH का ग्रुप है, तीन कार्बन है, जिसको बोलते हैं ग्लिसरॉल या तो ग्लिसरीन भी आमतौर पर इसको कहा जाता है। कि जब इस ग्लिसरॉल को three mole of concentrated nitric acid के साथ अभिक्रिया करवाया जाता है तो इसका H और नाइट्रिक एसिड में जो OH प्रेजेंट है, तो तीन बार H और तीन बार OH बना लेता है three mole of H two O, और इसमें जो NO2 बचता है नाइट्रिक एसिड में वह जाके हाइड्रोजन में तीनों जगह जुड़ जाता है, कुछ इस तरह से जुड़ जाता है। और इस कंपाउंड का नाम होता है ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, शॉर्ट फॉर्म होता है TNG, लेकिन टोटल फॉर्म क्या बोले, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। और अभी जितना भी कंपाउंड बनाए, TNG का बात करें, TNP का बात करें या तो TNT यानी ट्राई नाइट्रोटोलिन का बात करें, तीनों के तीनों एक्सप्लोसिव सबस्टांस हैं, विस्फोटक सबस्टांस हैं, जो कि नाइट्रेशन अभिक्रिया के द्वारा नाइट्रिक एसिड के साथ अभिक्रिया करके प्राप्त किया जाता है। यह था आपका chemical property of nitric acid.